हेलो चिल्ड्रन, हम आपको RBSE Class-4 की हिंदी करा रहे थे, जिसमें कि इस सीरीज में आज हम चैप्टर 13 करने वाले हैं, चैप्टर 13 करने वाले हैं, ठीक है। तो इसका नाम क्या है? गुरु भक्त कालीबाई, ठीक है। हम इनके बारे में पढ़ने वाले हैं, इनकी बहादुरी के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है स्टोरी। अगर आपने इससे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर लीजिए, वहां आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। हिंदी के अलावा अगर आपको इंग्लिश है या फिर ईवीएस आपका कोई और सब्जेक्ट है तो आप वो भी आप देख सकते हैं। अगर राजस्थान के अलावा अगर आप यूपीएससी के या आरबीएससी के देखना चाहते हैं या फिर आप एनसीईआरटी की बुक्स देखना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगी वहाँ पे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आदिवासियों का गढ़, ठीक है। आदिवासियों का गढ़ दक्षिणी राजस्थान इस क्षेत्र का एक जिला है, ठीक है। जो आदिवासियों का गढ़ है वो दक्षिणी राजस्थान का क्या है? एक जिला है, इस क्षेत्र का एक जिला है डूंगरपुर, जिसका क्या नाम है? डूंगरपुर, ठीक है। इस जिले में एक गांव है, ठीक है। इस जिले में एक गांव भी है जिसका नाम क्या है? रास्तापाल, ठीक है। इस गांव का नाम आप याद रखेंगे, गांव का नाम क्या है? रास्तापाल, ठीक है। आजादी से पहले यहाँ कोई सरकारी स्कूल नहीं था, ठीक है। आजादी से पहले यहाँ पर कोई भी सरकारी स्कूल भी नहीं था। उन दिनों यहाँ एक पाठशाला चलती थी, ठीक है। उन दिनों क्या चलता था? यहाँ पर एक पाठशाला चलती थी, इसे प्रजामंडल चलाता था, ठीक है। कौन चलाता था इसे? प्रजामंडल चलाता था। इस पाठशाला के संरक्षण थे श्री नाना भाई खाट, ठीक है। क्या नाम था इनका? श्री नाना भाई खाट, इनका नाम आप याद रखेंगे। इसमें शिक्षण का काम करते थे। ये क्या काम करते इसमें? शिक्षण का काम करते थे, शिक्षा देने का कार्य करते थे श्री सेंगा भाई रोत, ठीक है। जो श्री सेंगा भाई रोत थे वो शिक्षण का काम किया करते थे। इस पाठशाला में आदिवासियों का बालक भी पढ़ते थे। तो इस पाठशाला में जो आदिवासियों के बच्चे थे, आदिवासियों के बालक बालिकाएं थी, वो भी इसमें पढ़ा करती थी और बालिकाएं भी, ठीक है। आदिवासियों के जो भी बच्चे थे, चाहे उनके बालक हों या बालिकाएं हों, वो भी इसमें पढ़ते थे। इन बालिकाओं में एक भील बालिका भी थी, ठीक है। ये जो बालिकाएं थी, लड़कियां थी, इनमें एक भील बालिका थी जिसका नाम था कालीबाई, ठीक है। क्या नाम था उसका? कालीबाई। कलासुआ, उसकी उम्र थी 13 वर्ष, ठीक है। कालीबाई की उम्र कितनी थी? 13 वर्ष की थी वो।
उन दिनों इस क्षेत्र के लोगों पर दोहरी मार थी, ठीक है। इस क्षेत्र के जो लोग थे इन पर दोहरी मार थी। एक ओर तो अंग्रेजों का कठोर शासन था, ठीक है। दोहरी मार कैसे थी? एक तरफ तो इनके ऊपर जो अंग्रेज थे उनका कठोर शासन था और दूसरी ओर सामंत सताते थे, ठीक है। एक ओर तो इन्हें अंग्रेज परेशान करते थे और दूसरी तरफ इन्हें सामंत भी सताया करते थे। हर व्यक्ति आजादी चाहता था, ठीक है। हर एक जो इंसान था वो चाहता था कि उसे आजादी मिले। कब पीछे रहता। प्रजामंडल आजादी का विचार इन पाठशालाओं के द्वारा जन जन तक पहुंचा रहा था, ठीक है। जो प्रजामंडल था वो आजादी का विचार जन जन तक पहुंचा रहा था। किसके माध्यम से? पाठशालाओं के माध्यम से। सेंगा भाई बालकों को भी अंग्रेजी के अंग्रेजों की अत्याचार की कहानियां सुनाया करते थे, ठीक है। जो सेंगा भाई थे वो क्या करते थे? बालकों को, बच्चों को, बालक बालिकाओं को अंग्रेजों के अत्याचार की कहानियां सुनाते थे, ठीक है। भी सामंती शोषण भी, ठीक है, उनके अत्याचार की कहानियां भी सुनाते थे और जो सामंत लोग शोषण करते थे उनके बारे में ही वो बताया करते थे। कालीबाई उन्हें ध्यान से सुनती थी। सुनते सुनते उनका खून खौलने लगता। सेंगा भाई उसके लिए बहुत ही आदरणीय थे, ठीक है। सेंगा भाई किसके लिए आदरणीय थे? कालीबाई के लिए। भील बाला कालीबाई में भी एकलव्य की सी गुरु भक्ति के संस्कार थे, ठीक है। जो काली भाई थी उनके अंदर भी एकलव्य की तरह गुरु भक्ति थी। वह भी अपने गुरु की परम भक्त थी, ठीक है। वो भी अपने जो गुरु थे उनके, उनको बहुत ही मानती थी, उनकी भक्त थी। एक बार की बात है, प्रजामंडल के सदस्यों की बैठक चल रही थी। वहां नाना भाई भी उपस्थित थे। उस बैठक में उन्होंने प्रण किया था, जब तक मेरी जान रहेगी मैं अपने गांव रास्ता पाल की पाठशाला बंद नहीं होने दूंगा, ठीक है। क्या उन्होंने प्रण किया था? उन्होंने ये प्रण किया था कि वो जब तक वो उनकी जान रहेगी, जब तक वो जिएंगे, वो इस रास्ता पाल की जो पाठशाला है उसे बंद नहीं होने देंगे।
वास्तव में वे चाहते थे कि हर बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले, हर बच्चे के मन में देश प्रेम की भावना जागे, ठीक है? वो हर एक बच्चे के मन में देश प्रेम की भावना जगाना चाहते थे और हर एक बच्चे को अच्छी शिक्षा देना चाहते थे, ठीक है? किंतु वह, यह बात रास्ता पाल के जागीरदार को नहीं पची, ठीक है? जो रास्ता पाल का जागीरदार था उसे ये बात अच्छी नहीं लगी। वह नहीं चाहता था कि गांवों के लोगों में शिक्षा का प्रसार हो। उसने इस पाठशाला को बंद करने का एक षड्यंत्र रचा। उसने गाँव के लोगों की एक बैठक बुलाई। नाना भाई को इस षड्यंत्र का पता चल गया। उन्होंने घर घर जाकर लोगों को समझाया कि एक भी व्यक्ति ने इस बैठक में भाग नहीं लिया, ठीक है? नाना भाई के समझाने पर किसी भी व्यक्ति ने इस बैठक में भाग नहीं लिया। गाँव के लोग जब बैठक में नहीं आए तो जागीरदार झल्ला उठा, उसे बहुत ही क्रोध आया। उसने सामंत को सारी घटना नमक मिर्च लगाकर कह दी। अगले दिन ही रियासत के पुलिस अधिकारी और जिला न्यायाधीश दलबल सहित रास्ता पाल पहुँच गए। 19 जून 1947 का दिन था, ठीक है? ये डेट आप याद रखेंगे। 19 जून 1947 रास्ता पाल की पाठशाला के बाहर एक ट्रक आकर रुका। कालीबाई उस समय खेत पर गई हुई थी। पाठशाला में सेंगा भाई और नाना भाई दोनों ही उपस्थित थे। जिला न्यायाधीश ने सेंगा भाई से कहा, पाठशाला बंद करो और चाबी हमको दो। इस पर सेंगा भाई ने नम्रता से कहा, न्यायाधीश महोदय, आप तो न्याय करते हैं, हम आपके काम को ही तो कर रहे हैं। बालकों को शिक्षा देना तो राज्य का काम है, आप उसे भी बंद कराना चाहते हैं। यह तो कोई न्याय की बात नहीं है। जिला न्यायाधीश यह उत्तर सुनकर आग बबूला हो गया और बोला, तुम मुझे न्याय सिखा रहे हो, छोटे मुँह बड़ी बात करते हो।
सिपाहियों, इसे ट्रक से बांधकर घसीटो। इधर वही बात पुलिस अधिकारी ने भी नाना भाई से कही, ठीक है? यही बात पुलिस अधिकारी ने भी नाना भाई से कही। इस बात पर नाना भाई हाथ जोड़कर बोले, साहब, यह पाठशाला तो प्रजामंडल के आदेश से चल रही है। आपके आदेश से ही तो नहीं, आप इसे बंद क्यों करवाते हैं? ठीक है, उसने कहा कि ये पाठशाला तो प्रजामंडल के आदेश से चल रही है तो आप इसे बंद क्यों करवाना चाहते हैं? हमें पाठशाला चलाने दीजिए, इससे तो बालकों का भला ही होगा। ठीक है, पुलिस अधिकारी ऐसा उत्तर कैसे सहन करता? यहाँ आपको एक पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा, ये एक ट्रक दिख रहा है, ठीक है, जिनमें देखो इनको बांधा हुआ है, यहाँ पे दो पुलिस वाले खड़े हैं और ये एक जो बच्ची दिखाई दे रही है इसी का नाम क्या है? कालीबाई, ठीक है। उसके क्रोध का सागर उमड़ पड़ा, ठीक है। फिर क्या था, जो पुलिस अधिकारी था उसने ऐसा जब उत्तर सुना तो उसे बहुत ही क्रोध आया। उसका संकेत पाते ही सिपाही नाना भाई पर टूट पड़े। उन्होंने थप्पड़ों, घूसों, डंडों और बंदूक के कूदों से नाना भाई की जमकर पिटाई की। वे बुरी तरह घायल हो गए। इसी बीच सेंगा भाई को ट्रक से बांध कर घसीटा जाने लगा। नाना भाई से यह नहीं देखा गया। वे सेंगा भाई को बचाना चाहते थे। घायल अवस्था में भी वे खड़े होकर दौड़ने लगे। उस पर एक सिपाही ने ज़ोर से बंदूक का कूंदा दे मारा। नाना भाई धड़ाम से गिर पड़े और ऐसे गिरे कि फिर कभी उठे ही नहीं। ठीक है, नाना भाई की मृत्यु हो गई। सेंगा भाई को ट्रक से बांधकर घसीटा जा रहा था। पाठशाला के बाहर गाँव के स्त्री पुरुषों की भीड़ जमा हो गई, किंतु इसमें किसी में भी हिम्मत नहीं थी कि सेंगा भाई को बचाते। कालीबाई उस समय खेत से आ रही थी। उसने सिर पर घास का गट्ठर था। जो कालीबाई थी उनके सर पर घास का गट्ठर था क्योंकि वो खेत गई हुई थी। हाथ में थी हंसिया और वो हाथ में क्या लिए हुए थी? हंसिया लिए हुए थी।
अपने गुरुजी को इस हालत में देखकर उसकी भौं तन गई। उसने उससे रहा नहीं गया। उसने आओ देखा ना ताओ, घास का गट्ठर वहीं ज़मीन पर फेंका। उसने ललकार कर कहा, ठहरो, मेरे गुरुजी को इस तरह घसीट कर कहाँ ले जा रहे हो? यह कहते हुए वह बिजली की तरह ट्रक की तरफ़ लपकी। उसने ट्रक के बंधी रस्सी को हंसिए से एक झटके से काट दिया, ठीक है? जो रस्सी से उन्हें घसीटा जा रहा था, उस रस्सी को कालीबाई ने हंसिए से काट दिया। उसने उसके गुरुजी मौत के मुँह में जाने से बच गए। किंतु अफसोस, सिपाहियों ने कालीबाई को गोलियों से भून दिया। उसे बचाने के लिए कुछ औरतें भाग कर आईं। उस पर निर्मम पुलिस ने गोलियाँ बरसाई। ठीक है, जो औरतें उन्हें बचाने के लिए आई, पुलिस ने उन पर भी गोलियाँ बरसाई। यहाँ पर आप एक पिक्चर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर पुलिस किस तरह से कालीबाई पर गोलियाँ बरसा रही है। ठीक है, इस पिक्चर में किस तरह से जो पुलिस है वो कालीबाई पर गोलियाँ बरसा रही है। एक तरफ़ नाना भाई का सब पड़ा था और दूसरी तरफ़ लहू से लथपथ कालीबाई। ठीक है, एक तरफ़ तो नाना भाई भी मर चुके थे और कालीबाई भी खून से लथपथ थी। फिर क्या था, आरावली की पहाड़ियों में भीलों के मरु ढोल का मातमी स्वर गूंज उठा। देखते ही देखते हज़ारों भील रास्ता पाल में एकत्रित हो गए। विकट स्थिति को समझकर नाना भाई के हत्यारे भाग खड़े हुए। कालीबाई को डूंगरपुर अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहाँ 40 घंटे बेहोश रहने के बाद उस वीर वाला ने दम तोड़ दिया। ठीक है, कालीबाई की भी मृत्यु हो गई। कालीबाई तो शहीद हो गई। ठीक है, कालीबाई क्या हो गई थी? शहीद हो गई थी। किंतु उसने अपने गुरुजी को बचा लिया था। एक नन्ही ज्योति असमय बुझ गई, लेकिन हज़ारों दिलों में आज़ादी की अलख जगा गई। ठीक है, ये चैप्टर आपको अच्छा लगा होगा। ठीक है, और अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप मुझे पूछ सकते हैं कमेंट करके। और अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे, इसकी जो भी एक्टिविटी है उन्हें करेंगे। ठीक है, चलिए।
यहाँ पर आपको शब्द और उनके अर्थ दिए गए हैं, ठीक है? जो शब्द इस पाठ में आए हैं उनके शब्द शब्द हैं, उनके अर्थ दिए गए हैं, जैसे कि सरकारी। सरकारी का मतलब क्या होता है? राजकीय, ठीक है? संरक्षक, संरक्षक का मतलब क्या होता है? देख रेख करने वाला, ठीक है? बाला का मतलब होता है लड़की या बालिका। उम्र का मतलब होता है आयु। और अत्याचार का मतलब होता है जाति करना, ठीक है? संकेत का मतलब होता है इशारा। निर्मम का मतलब होता है निर्दयी या फिर क्रूर, ठीक है? ढोल का मतलब होता है नगाड़े, ठीक है? ढोल का मतलब क्या है? नगाड़े। मातमी स्वर का मतलब होता है शोक या दुखी भरी आवाज, ठीक है? शोक या फिर दुख भरी आवाज। असमय का मतलब होता है समय से पहले, ठीक है? उच्चारण के लिए अब यहाँ पे कुछ शब्द आए हैं जिन्हें आपको बोल बोल कर देखना है, ठीक है? क्या है? जैसे दक्षिणी, ठीक है? पहला क्या है? दक्षिणी, डूंगरपुर, रास्ता गांव, मंडल, खाट, सेंगा भाई, एकलव्य, षड्यंत्र, न्यायाधीश, ठीक है? इस तरह जो शब्द आए हैं उन्हें आपको बोल बोल के देखना है। भौं, हंसिया, डंडों, ठीक है? इन्हें आपको बार बार बोलना है और फिर आपको याद हो जाए तो आप लिख कर भी देख सकते हैं। सोचें और बताएं, यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं, ठीक है? इन क्वेश्चंस के आपको आंसर करने हैं। पहला क्या पूछा गया आपसे? आदिवासियों का गढ़ किसे कहा गया है? ठीक है, तो आदिवासियों का गढ़ किसे कहा गया है? तो हमने देखा था स्टोरी में कि आदिवासियों का गढ़ किसे कहा गया है। तो आदिवासियों का जो गढ़ है दक्षिणी राजस्थान को आदिवासियों का गढ़ कहा गया है, ठीक है? तो I hope आपका आंसर डिस्प्ले हो रहा होगा, दिखाई दे रहा होगा। तो आप वीडियो को रोक कर लिख लीजिएगा कि आदिवासियों का गढ़ किसे कहा गया है। तो दक्षिणी राजस्थान को आदिवासियों का गढ़ कहा गया है, ठीक है? सेकंड में आपसे क्या पूछा गया है? टू में आ, दूसरे में पूछा गया है कि सेंगा भाई बालकों को क्या सुनाते थे, ठीक है? तो सेंगा भाई बालकों को क्या सुनाया करते थे? तो आप इसका आंसर देंगे कि सेंगा भाई बालकों को अंग्रेजों के अत्याचार व सामंतों के शोषण की कहानियां सुनाया करते थे, ठीक है?
चलिए, थर्ड में, तीसरे में आपसे पूछा गया है कि प्रजामंडल को बैठक में कौन कौन उपस्थित थे, ठीक है? जो प्रजामंडल की बैठक हुई थी उसमें कौन कौन उपस्थित थे, ठीक है? तो आप इसमें बताएँगे कि तीसरे का आंसर आप देंगे, तीसरे का उत्तर कि जो प्रजामंडल की बैठक थी, प्रजामंडल की बैठक में सभी सदस्यों के साथ नाना भाई खांट और सेंगा भाई रोत उपस्थित थे, ठीक है? अब यहाँ पर नीचे आपको लिखना है, ठीक है? क्या लिखना है इसमें, चलिए देख लेते हैं। लिखें, क्या लिखें? सही उत्तर का क्रमाक्षर कोष्टक में लिखें, ठीक है? तो आपसे पहला क्या पूछा गया है का? अंग्रेजों के अत्याचार की कहानियां, कहानियों को ध्यान से सुना जाता था, ठीक है? तो किसके द्वारा अंग्रेजों की कहानियों को ध्यान से सुना जाता था? तो अंग्रेजों के अत्याचार की कहानियों को ध्यान से सुना जाता था कालीबाई के द्वारा, ठीक है? तो आप इस कोष्टक में क्या लिखेंगे? सा लिख लेंगे आप इस कोष्टक में, ठीक है? आप इसमें सा लिख दोगे कि कालीबाई के द्वारा अंग्रेजों के अत्याचार की कहानी को ध्यान से सुना जाता था, ठीक है? खामे सेंगा भाई को ट्रक से बांधकर घसीटते देखते देखा तो कालीबाई ने क्या किया, ठीक है? जब कालीबाई ने देखा कि सेंगा भाई को ट्रक से बांधकर घसीटा जा रहा है तो उन्होंने क्या किया? हंसिए से रस्सी काट दी, ठीक है? तो उन्होंने हंसिए से रस्सी काट दी थी। तो आप यहाँ कोष्टक में द ऑप्शन लिखेंगे, ठीक है? चलिए सेकंड में आपको क्या उत्तर देना है? सेकंड में आपसे पूछा गया है दूसरे में कि आजादी का विचार कौन सी संस्था जन जन तक पहुंचाती थी, ठीक है? तो वो कौन सी संस्था थी जो आजादी का विचार जन जन तक पहुंचाया करती थी? तो आप उत्तर में लिखेंगे कि प्रजामंडल आजादी का विचार जन जन तक पहुंचाया करती थी, ठीक है? प्रजामंडल आजादी का विचार जन जन तक पहुंचा रही थी। कैसे भी आप लिख सकते हैं। चलिए थर्ड में तीसरे का आंसर आपसे पूछा गया है कि कालीबाई का खून क्यों खौलने लगता था, ठीक है? तो कालीबाई का खून क्यों खौलने लगता था? तो तीसरे का उत्तर आप देंगे कि अंग्रेजों व सामंतों के अत्याचारों व शोषण की कहानियां सुनकर कालीबाई का खून खौलने लगता था, ठीक है? तो आप इसको उत्तर इसका दे लेंगे I hope.
अब फोर्थ में आपसे पूछा गया है कि नाना भाई ने क्या प्रण किया, ठीक है? तो नाना भाई ने क्या प्रण किया था, क्या प्रण लिया था उन्होंने? तो आप फोर्थ का आंसर करेंगे कि जब तक जान है तब तक रास्ता पाल पाठशाला बंद नहीं होने देने का प्रण नाना भाई ने किया था, ठीक है? तो नाना भाई ने क्या प्रण प्रण किया था कि जब तक उनकी जान है तब तक वो रास्ता पाल की पाठशाला को बंद नहीं होने देंगे, ठीक है? फिफ्थ में, पांचवें का आंसर आप देंगे। पांचवें में आपसे पूछा गया है कि गांव के लोगों ने जागीरदार की बैठक में भाग क्यों नहीं लिया, ठीक है? तो गांव वाले जो लोग थे उन्होंने जागीरदार की बैठक में भाग नहीं लिया था। क्यों नहीं लिया था? क्योंकि नाना भाई ने घर घर जाकर लोगों को जमींदार की बैठक में भाग नहीं लेने के लिए समझाया था, ठीक है? इसीलिए उन्होंने बैठक में भाग नहीं लिया था। सिक्स में छठे का आंसर आप देंगे। क्या पूछा है यहाँ पे आपसे कि खेत के रास्ते, खेत से आते समय कालीबाई ने क्या देखा? तो कालीबाई ने क्या देखा था खेत से आते समय, ठीक है? ये बात तो आप जान गए होंगे, आपको याद हो गई होगी कि कालीबाई ने, आप क्या लिखेंगे इसका कि कालीबाई ने खेत से आते समय देखा कि सिपाही सींगा भाई को ट्रक से बांधकर घसीट रहे हैं। यही देखा था कालीबाई ने, ठीक है? तो आप इसका आंसर लिख लेंगे। फिर सेवंथ में कालीबाई ने जब रस्सी काट दी तो सिपाहियों ने क्या किया, ठीक है? जब कालीबाई ने रस्सी काट दी थी तो सिपाहियों ने क्या किया था? तो सिपाहियों ने, कालीबाई ने जब रस्सी काट दी तो सिपाहियों ने कालीबाई को गोलियों से भून दिया, ठीक है? कालीबाई पे गोलियां चलाने लग गए थे, आपने पिक्चर में देखा था फोटो में, ठीक है? अगर आप चैप्टर को दो तीन बार सुन लेंगे तो आपको सारे आंसर वैसे ही याद हो जाएंगे। चलिए एट्थ में, आठवें में आपसे पूछा गया है कि रास्ता पाल में हजारों भील एकत्रित क्यों हो गए, ठीक है? तो रास्ता पाल में हजारों भील क्यों एकत्रित हुए थे? क्योंकि भील बाला के मारे जाने से मारू ढोल का मातमी स्वर सुनकर रास्ता पाल में हजारों भील एकत्रित हो गए थे, ठीक है? तो आप वीडियो को रोक इसका आंसर भी लिख लेंगे। I hope ये आपको समझ में आ रहे होंगे।
अब नाइन्थ में आपसे पूछा गया है नवे में कि नाना भाई के हत्यारे क्यों भाग गए थे, ठीक है? तो नाना भाई के हत्यारे क्यों भागे थे? क्योंकि आप नवम का आंसर लिखेंगे भीलों की जमा भीड़ से, ठीक है? क्योंकि सारे भील इकट्ठे हो गए थे ना, भीलों की जमा भीड़ से उत्पन्न विकट स्थिति को देखकर नाना भाई के हत्यारे भाग गए, ठीक है? चलिए, ये आपके क्वेश्चंस हो गए हैं यहाँ पे। अब देखते हैं और क्या बचा है। भाषा की बात। अब यहाँ पर कुछ भाषा की बात है जिसे मैंने पहले तो आपके लिए लिख दिया है पहले ही ताकि वीडियो बड़ा ना हो। और अब हम यहाँ आप समझ लीजिए कि आपको करना क्या है, ठीक है? यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है कि न्याय में अधीश जोड़कर न्यायाधीश बनता है, ठीक है? न्याय प्लस अधीश जोड़ा तो क्या बना? न्यायाधीश, ठीक है? आप भी नीचे लिखे शब्दों में अधीश शब्द जोड़कर नए शब्द बनाए, ठीक है? अब यहाँ पर देखिए जैसे हमने देखा था न्याय प्लस अधीश को जोड़ के न्यायाधीश बन गया, ठीक है? अब आपको सब में अधीश जोड़ना है, जैसे जिला तो जिला प्लस अधीश तो जिला, अब क्या ये बन गया? जिलाधीश बन गया, ठीक है? ऐसे मठ प्लस अधीश, मठाधीश, ठीक है? तो यहाँ पे जिलाधीश बन गया, यहाँ पे मठाधीश बन गया। अब द्वारका प्लस अधीश हमने जोड़ा तो क्या बना? इसको प्लस करेंगे तो क्या बन गया? द्वारकाधीश बन गया, ठीक है? द्वारकाधीश किसको बोलते हैं? भगवान कृष्ण को बोलते हैं। अब गण प्लस अधीश जोड़ा तो क्या बन गया? गणाधीश बन गया, ठीक है? तो इस तरह से आप कुछ नए शब्द भी बना सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है? I hope ये आपको समझ में आ गए होंगे। फिर भी नहीं आते हैं तो आप मुझे पूछ सकते हैं कमेंट करके। चलिए और देखते हैं आपसे क्या पूछा गया है नीचे। अब आपसे यहाँ पूछा गया है कि नीचे दिए गए शब्दों में अंतिम वर्ण ण के स्थान पर का जोड़कर पुनः लिखें, ठीक है? यहाँ देखिए सबके पीछे क्या जुड़ा हुआ है? ण जुड़ा हुआ है, ठीक है? आपको क्या जोड़ना है? आपको जोड़ना है इन सबको के पीछे का, जैसे यहाँ पर जोड़ा गया है, ठीक है? तो आपको इनका जोड़ के बनाना है। जैसे यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है? निरीक्षण लिखा हुआ है, तो आप कैसे बना, क्या करेंगे? निरीक्षण, और यहाँ पे आप का जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा? निरीक्षक बन जाएगा, ठीक है? ऐसे ही पोषण, पोषण में आप क्या जोड़, का जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? इसमें देखिए पोषक हो जाएगा। क्या बन गया? पोषक बन गया, ठीक है। ऐसे शिक्षण, अब शिक्षण में अगर आप का जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? देखिए इधर, शिक्षक बन गया। क्या बन गया? का जोड़ा तो शिक्षक बन गया, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आ गए होंगे, ऐसे आप कर लेंगे इनको, ठीक है। तो इनको आप कंप्लीट कर लीजिएगा। यहाँ पर आप फिर भी देख लीजिएगा, आप देख कर कर सकते हैं। निरीक्षण का आप निरीक्षक हो जाएगा, पोषण का पोषक हो जाएगा और शिक्षक का क्या हो जाएगा? शिक्षण हो जाएगा, ठीक है। इनको आप करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। ये मैंने लिख दिया है, आप देख लीजिए इनको सबको। अब आपको समझ में आ जाएंगे ये सारे कि आपको कैसे करने हैं, ठीक है। अब यहाँ नीचे आपसे क्या पूछा गया है, देखिए, अंग्रेजों के अत्याचार की कहानियां सुनकर कालीबाई का खून खौलने लगा। ऐसी कहानी थी कि अंग्रेजों की जब उन्होंने अत्याचार की कहानी सुनी थी तो कालीबाई का क्या था, खून खौलने लगा था। ये रेड से आपको लिखा दिख रहा है। इस वाक्य में लाल रंग से छपा अंश एक मुहावरा है। क्या है? जो आपको लाल से दिखाई दे रहा है ये एक मुहावरा है, ठीक है। इसका अर्थ क्रोध आने लगा होता है। क्या हुआ, क्या इसका अर्थ होता है? क्रोध आने लगना, ठीक है। उन्हें क्रोध आने लगा था, ठीक है। अंग्रेजों की कहानियां सुनकर उन्हें क्रोध आने लगा था, अंग्रेजों के अत्याचार की कहानियां सुनकर, इसलिए उनका खून खौलने लग। अब आपको आपको से क्या पूछा गया है कि पाठशाला में कुछ मुहावरे आए हैं, ठीक है। जो हमने ये पाठ पढ़ा है उसमें कुछ मुहावरे आए हैं, उनको छांट कर लिखें, ठीक है। जो मुहावरे आए हैं आपको उनको छांट कर लिखना है। तो आप क्या-क्या लिख सकते हैं, जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहे होंगे, डिस्प्ले हो रहे होंगे, जैसे नमक मिर्च लगाकर कहना ये आया था, ठीक है। नमक मिर्च लगा कहना मुहावरा है। आग बबूला होना ये भी मुहावरा है जो कि आपके पाठ में आया है। छोटे मुंह बड़ी बात ये भी मुहावरा है जो आपके पाठ में आया हुआ है। क्रोध का सागर उमड़ना, ठीक है, ये भी मुहावरा है। टूट पड़ना, भौतन्ना और भाग खड़े होना, ये सब आपके पाठ में आए हैं। खून खौलना, ठीक है, इनको आप पाठ से भी छांट सकते हैं, यहाँ से भी आप लिख सकते हैं।
चलिए, अब सेकंड में आपसे पूछा गया है शिक्षक से पूछकर इन मुहावरों के अर्थ। अब हमने जो मुहावरे देखे तो उनके आपको अर्थ भी बताने हैं। मुहावरे तो हमने देख लिए पहले वाले में, अब दूसरे में आपको इनके अर्थ बताने हैं, तो आप क्या अर्थ बताएँगे? चलिए, जैसे नमक मिर्च लगाकर कहने का मतलब क्या होता है? बढ़ा चढ़ा कर कहना, ठीक है। नमक मिर्च लगा के कहने का मतलब बढ़ा चढ़ा के कहना। आग बबूला होना मतलब बहुत तेज गुस्सा आना, ठीक है। छोटे मुंह बड़ी बात, अपने स्तर से ज्यादा बड़ी बात करना या कहना। क्रोध का सागर उमड़ना मतलब आग बबूला होना, बहुत क्रोध आना। टूट पड़ना, झपटना, भौतनना, क्रोध आना। भाग खड़े होना, भाग जाना, ठीक है। खून खौलना मतलब गुस्सा आना, ठीक है। इनके अर्थ आप ऐसे लिख सकते हैं। अब इसमें आपसे पूछा गया है कि पाठ में गुरु भक्त तथा परम भक्त शब्द आए हैं, ठीक है। भक्त जोड़कर नए, ऐसे ही नए शब्द बनाइए, ठीक है। अब आपको भक्त जोड़कर नए शब्द बनाने हैं। क्या जोड़कर? भक्त जोड़कर, ठीक है। तो इनको आप ट्राई करिएगा, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। आप क्या क्या और बना सकते हैं। अब नीचे लास्ट में आपसे पूछा गया है कि नीचे दिए उदाहरण के अनुसार क्रियाओं के रूप बदलकर वाक्य लिखें, ठीक है। जैसे कि दौड़ना, मोहन दौड़ता है, ठीक है, रोशन दौड़ा, करीम दौड़ेगा, ठीक है। ऐसे लिखना, लिखने को आपको बनाना है, ठीक है। लिखने को आप क्या बना सकते हैं? और फिर खाना, पानी, खेलना, हंसना, गाना, ठीक है, ये सब आपको बनाने हैं। तो आप इन सबको कैसे बनाएंगे? जैसे पहला आपको एग्जाम्पल दिया गया है उसी के आधार पे आपको बनाने हैं, ठीक है। जैसे कि लिखना, मैं लिखता हूँ, ठीक है, तुमने लिखा, वह लिखेगा। खाना, राम खाता है, मोहन ने खाया, सीता खाएगी, ठीक है। ऐसे ही पानी, मैंने पानी, मैं पानी पीता हूँ, सुरेश ने पानी पिया, राजेश पानी पिएगा। खेलना, सुरेश खेलेगा या खेलता है, इश्ता ने खेला और नीहिल खेलेगा। ऐसे आप बना सकते हैं। हंसना, राज हंसता है, वह हंसा, रश्मि हंसेगी, ठीक है। गाना का मतलब क्या है? मैं गाता हूँ, उसने गाया, तुम गाओगे। इस तरह से आप सभी का बना सकते हैं, ठीक है। वीडियो को रोक रोक कर भी आप लिख सकते हैं, आप अपने मन से भी बना सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। आप अगर पाठ को पूरा समझेंगे तो आप आराम से बना पाएंगे, ठीक है।
यह भी करें। अब ये वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है तो यहाँ पर कुछ और दिया गया है जो आप खुद से करेंगे, ठीक है? जैसे आपके आस पड़ोस में अत्याचार का विरोध करने वाली कौन सी घटना घटी है? अगर ऐसी कोई घटना आपके आसपास हुई है तो उसके बारे में आप लिखेंगे, मुझे कमेंट में बताएँगे। फिर तुम क्या करोगे, ठीक है? अगर ऐसी कोई घटना घटी है अत्याचार की तो आप ऐसे में क्या करेंगे ऐसी स्थिति में? जैसे कि कोई जानवरों को पीटता है तो आप क्या करेंगे, ठीक है? ये तो आप खुद ही बताएँगे हमें। दो बालक आपस में झगड़ रहे हैं तो आप क्या करेंगे, ठीक है? उनको झगड़ने से रोकेंगे, उन्हें समझाएँगे, ठीक है? अगर कोई जानवरों को पीट रहा है तो उन्हें रोकेंगे, उन्हें समझाएँगे कि ऐसा ना करें, वो ये गलत है, ठीक है? और आप जो भी सोचते हैं वो आपको मुझे कमेंट करके बताना है। तो यहाँ पर ये चैप्टर आपका खत्म होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम इसका नेक्स्ट चैप्टर करेंगे, चैप्टर नंबर फोर्टीन, ठीक है? अगर कोई भी चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप किसी भी और सब्जेक्ट का वीडियो देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। अगर आपको वहाँ नहीं मिलता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है? Thank you all of you, thank you for watching.